हम बहुत दिनों से परेशान थे के आखिर कोरोना से कैसे बचना है इस पर पाकिस्तान के किसी मंतरी ने अब तक जवाब क्यों नहीं दिया आखिरकार आज हमारा ये इंतजार खतम हो गया मगर कोरोना से बचने के लिए पाकिस्तान की महिला मंतरी ने जो सला दी उसके सामने तो डवलू एचो की भी गाईल लाइने फेल हो गई अब जल्द ही डवलू एचो को अपनी टीम पाकिस्तान के मंतरीयों से कोरोना से बचने के उपाई जानने के लिए पाकिस्तान बेज द तो सुना आपने पाकिस्तान की इस महिला मंत्री की सला को आप गाठ बांद लीजिए तबी कोरोना से बच पाएंगे एक तरब भरस समय दुनिया भर में इस समय कोरोना वायरस का परकोप है हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान भी कोरोना महामारी से जूज रहा है कोरोना से बचने के लिए मास्क पहनने बार बार हाथ दोने और सोशल डिस्टेंसिंग की सला दी जा रही है तो दूसरी तरब पाकिस्तान की महिला मंत्री अपनी एक नई ही सला दे रही है जिससे सुनकर आपकी भी हसी निकल गई होगी। चलिए एक बार फिर सुनवाते हैं। फिर दौस आसे कवान। वाइरल वीडियो में पाकिस्तान की मंतरी को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि वाइरस नीचे से भी घुश सकता है। उन्होंने लोगों से अपने टांगों को ढखने की अपील की ताकि वाइरस नीचे से ना फैल सके। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से बाइरल हो रहा है। ये वीडियो पाकिस्तान के परधान मंतरी इम्रान खान की सूचना एम परसारन मामलों की विसेश शलाकार मंतरी का है। वीडियो में उन्हें कहते हुए सुना जा सकता है। तुम्हारा जिस्म हो, पाओं हो, टांगे हो, वो और बाइरस नीचे से आजाए, ये सारी चीजें आपको साथ साथ चलानी है, ये भी मेडिकल साइंस है और हमने इसके लिए मिलके काम करना है। पाकिस्तान की मंतरी ने ये बयान बकाइदा स्टेज पर बैठकर माइक के माध्यम से दिया, हालांकि ये कोई पहला मौका नही दी है, फिर दौस आशिक अवान के वीडियो पर सोशल मीडिया यूजर्स मज़ेदार परतिक्रिया दे रहे हैं, एक यूजर्स ने फिर दौस से कहा के उनको फवाद चौदरी से भी मिलना चाहिए, उनका ग्यान भी काफी अच्छा है।